जै बजरंग बली की दोस्तों, दोस्तों सर्द पूर्णिमा अन्य सभी पूर्णिमाओं में सबसे अधिक मैतव रखती है, इस दिन अकास में चंद्रमा अपनी संपूर्ण 64 कलाओं से विद्धमान होता है और बहुती खूप सूरत दिखाई देता है, सर्द पूर्णिमा को बहुती खास माना जाता है, क्योंकि माना जाता है कि इस दिन माता महालक्षमी स्वैम विश्चरण करती है दरती पर, आज की इस वीडियो में हम आपको 15 ऐसी बातें बताने वाले हैं, जिनका आपको सर्द पूर्णिमा के दिन विशेश रूप से ध्यान रखना चाहिए, ताकि आपके घर में भी सुक्सांती और संब्रदी आए, और किसी भी प्रकार से आप माता महालक्षमी का अनाधर ना कर सकें, ताकि वे आपसे कभी रूष्ट ना हो और आपके घर में हमेशा आई विद्धे मान रहें, तो दोस्तो आए जानते हैं वे 15 बातें, जिने आप आपको ध्यान में रखना चाहिए, और माता महालक्षमी को हमेशा प्रसन करके अपने घर में विराजमान रखना चाहिए, इससे पहले बस आप कमेंट बॉक्स में एक बार लिख दे, जै बजरंग बली, जै माता दी, दोस्तो सर्थ पूर्णमा को आपको बिलकुल भी देर से नहीं उटना चाहिए, सबसे पहली बात तो यही है, इस दिन आपको बिलकुल भी देरी से नहीं उटना चाहिए, अगर संभभ हो तो आपको ब्रह्म मूरत में उट जाना चाहिए, अक्सर लोग देखा गया है कि उठने के बाद अपना मुवाइल, या फिर अन्ने में वेस्थ हो जाते हैं, इसकी बजाए आपको सुबह उठने के बाद अपने नित्य कर्मों से निर्मूत हो जाना चाहिए, और सस्बह जब भी जल्दी उठजाएं, तो आपको स्नान आदी करके स्वच्छ हो जाना चाहिए. यह भी देखा जाता है कि व्यक्ति अक्सर देरी से उठते हैं या फिर जल्दी भी उठ जाए तो इस नानादी करने के बाद वे अपने पुराने कपड़ ही धारण कर लेते हैं इसके विपरीत सर्थ पुनिमा के दिन आपको स्वच्छ वस्तर ही धारण करने चाहिए और अप उनकी आप तस्वीर का इस्तमाल करते हैं तो आपको बाजार से जैने उला कर उन्हें धारण करवा देना चाहिए सर्थ पुनिमा की रात बहुत ही खास होती है वहीं पूरा दिन भी बहुत ही खास होता है इसलिए जिसकिसी भी भगवान को आप मानते हैं जो भी आपके आर पिर मूर्तियादी रखें और उसके बाद ही उनकी पूजा करें पूजा करने के लिए अंब आचमन वस्त्र गंद अक्षत फूल दूप दीप और कुछ भूग भूग भी आप अवश्य लगाना चाहिए तांब मूल सुपारी यह वश्य देनी चाहिए और साथ ही साथ चा और आप किसी भी पूजा के दुकान पर जा करके यह सभी का नाम अगर उन्हें दिखाएंगे तो वह आपको सभी चीज दे देंगे इसके अलाबा दोस्तों गाय के दूज से बनीवी खीर में घी और सक्कर मिला करके मीठी पूरिया से भगवान को आदी रात को भोग लगा अगर आप ब्रत नहीं भी रख रहे हैं और अगर आप पूजा करना चाहते हैं तो यह उपाय आप तब भी कर सकते हैं इसके लिए बस आप एक लोटे में सुद जल भर लें और उसमें थोड़ा गंगा जल डाल करके उसे अपने पास रखें और एक गिलास में ग्योंके दा प्रशना भी दें इसके पास दोस्तों जो आपने एक गिलास में ग्योंके दाने भरे हैं उसमें से आप तेरह दाने अपने हाथ में उठा लें और हाथ की मुठी बंद करके अगर आपने बरत किया है या फिर नहीं भी किया तो बरत की कथा सुने जब कथा पूर्ण हो कर दे और जिस लोटे से जिस लोटे में आपने गंगा जल डाला था उस लोटे से आपको रात को चंद्रमा को अर्ग देना है और उसी में थोड़ा सा जल बचा ले और बागी बचे हुए जल को अपने पूरे घर में छिड़क दे चंद्रमा का अर्ग देने से उसमें माता ल लक्ष्मी का और चंदर देवता का आशिरवाद हमेशा के लिए बना रहता है और हमेशा के लिए लक्ष्मी आपके घर में विद्यमान रहती है अंत में सभी सरुदालूओं को प्रसाद भी अवश्य वित्रण करना चाहिए चांद की रोशनी में सुई में धागा अवश्य पर रोना चाहिए कहा जाता है कि ऐसा करने से माता लक्ष्मी के लिए हमेशा ये लगता है कि हर कोई व्यक्ति उनके लिए जाग रहा है इसलिए वह आपके घर में एक बार ब्रमन करने अवश्य आती है वहीं अगर आपने इस लोटे के जल वाला उपाय किया है तो ये समझ लिए कि माता लक्ष्मी का एक अंश हमेशा के लिए आपके घर में विद्धमान हो जाएगा इसके अलावा दोस्तों नेरोगी रहने के लिए जब पूरा चांद आकास के बीचों बीच दिखाई दे रहा हो तब उसका पूजन जरूर करना चाहिए और रात को ही खीर से भर लोग लगाना चाहिए किरेंड करना चाहिए और प्रसाद के रूप में वित्रण भी करना चाहिए तो दोस्तों यह तीवे कुछ बातें जिनका आपको खास रूप से ध्यान रखना चाहिए वरना आपको माता लक्ष्मी का पूरा असिरवात प्राप्त नहीं होता है तो द